देसी पुलिस के दम के बारे में आपको बताए, उससे पहले आपको इनके इतिहास को भी जान लेना चाहिए। बात आज से 105 साल पुरानी है। साल 1914 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हो रही थी। अंग्रेज भारत पर पूरी तरह अपना नियंत्रण बनाने की कोशिश कर रहे था और युद्ध की स्थिति के चलते पूरी दुनिया में अराजकता का माहौल बन रहा था। वहीं इसी दौर में छत्तीसगढ़ के सरगुजा स्टेट में स्थानीय आदिवासी अनाज के लिए संघर्ष कर रहे थे। आदिवासियों के पास खेती का कौशल और संसाधन नहीं थे तो इस वजह से वे गुटों में आते थे और किसी भी खेत की फसल काट कर ले जाते थे। यह उनकी मजबूरी बन गई थी। जब काश्तकार द्वारा उनका विरोध किया जाता था तो वे उन पर तीर से हमला कर देते थे। इस तरह देश तो देश, बल्कि यहाँ भी आंतरिक हिंसा और अशांति जैसी स्थिति पनपने लगी थी। जब आदिवासियों का आतंक जारी था तो उस वक्त महाराजा रघुनाथ शरण सिंह देव सरगुजा स्टेट के राजा थे। उन्होंने उस समय पनप रही स्थिति पर काबू पाने के लिए एक नायाब समाधान निकाला। महाराजा रघुनाथ ने आदिवासियों को रोकने के लिए कोई कदम नहीं उठाया, बल्कि उनके द्वारा किया जा रहे जुर्म को रोकने का तरीका खोजा। महाराजा रघुनाथ ने आदिवासियों के तीर से उन्हीं पर हमला कर दिया। जी हाँ, यानी कि महाराजा रघुनाथ ने उन्हें पुलिस का दर्जा दिया और जनता की रखवाली का हुक्म दिया। इस तरह हुआ ट्राइबल पुलिस का गठन। स्थिति को देखते हुए सरगुजा महाराज ने साल 1914 में ब्रिटिश बिहार की तर्ज पर छत्तीसगढ़ के सरगुजा स्टेट में देसी पुलिस बल का गठन किया था। यह ट्राइबल पुलिस थी जो अपने काम के चलते उस दौर में काफी सराही गई। इस पुलिस में पहाड़ी कोरवा और अन्य जनजातीय समुदाय के युवाओं को शामिल किया गया था। ये वही युवा थे जो इससे पहले दुर्दांत अनाज लुटेरों के रूप में जाने जाते थे। महाराजा ने अनसिविलाइज्ड ट्राइब्स को सिविलाइजेशन का हिस्सा बनाया और उनके कंधों पर लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी डाली। पुलिस बल में भर्ती के बाद इनकी बाकायदा ट्रेनिंग हुई। जब इन्हें कानून व्यवस्था और लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी दी गई तो उन्होंने इसे बहुत ही शानदार तरीके से निभाया। ब्रिटिश भारत के अंदर यह देसी पुलिस पूरी तरह अपने नियम कायदों से चलती थी। इन पर ब्रिटिश पुलिस का कोई नियंत्रण नहीं था। इस पुलिस बल के आईजी और एसपी से लेकर सभी जवान पूरी तरह भारतीय थे। ऐसी थी कानून व्यवस्था। उस समय सरगुजा स्टेट में 22 थाने बनाए गए और अंबिकापुर शहर में एक पुलिस कंट्रोल रूम और सर्कल ऑफिस स्थापित किया गया। यह कंट्रोल रूम सभी 22 थानों से हॉटलाइन से जुड़ा हुआ था। किसी भी घटना की जानकारी तत्काल कंट्रोल रूम तक पहुंचाई जाती थी। पुलिस के सबसे बड़े अधिकारी के रूप में आईजी तैनात थे। सरगुजा को दो पुलिस जोन में बांटा गया था और उनके नीचे दो एसपी कार्यरत थे। उस दौर में कहीं भी किसी भी घटना के होने पर तत्काल पुलिस सहायता मुहैया कराई जाती थी।
बाबूराम व्यास और भगवान दास उस समय अलग अलग जोन के एसपी थे। इनके निर्देश पर पूरा महकमा काम करता था। नौ दशक पहले आपातकाल के लिए पेरी पेरी एंबुलेंस उस दौर में पूरे राज्य में उपचार और शिक्षा की सुविधा मुफ़्त देती थी। कोई घटना होने पर गाँव के चौकीदार और अन्य लोग थानों में इसकी जानकारी देते और यह जानकारी तत्काल महाराजा तक पहुंचाई जाती। इस जानकारी के आधार पर महाराजा आदेश जारी करते और तत्काल जरूरतमंद तक राहत पहुंचाई जाती थी। आज की 108 एंबुलेंस और महतारी एक्सप्रेस की तरह ही उस दौरान पेरी पेरी एंबुलेंस भोंपू बजाते हुए आपातकालीन सेवा के लिए सड़क पर दौड़ती नज़र आती थी। महाराजा रघुनाथ शहर सिंह देव के निधन के बाद उनके बेटे महाराजा रामानुज शहर सिंह देव ने इस देसी पुलिस व्यवस्था को और भी ज़्यादा मज़बूत बनाया। महाराजा रामानुज शरण सिंह देव के परपोते महाराजा टी एस सिंह देव इस समय छत्तीसगढ़ राज्य के स्वास्थ्य और ग्रामीण विकास मंत्री हैं और चिकित्सा व समाज विकास के क्षेत्र में किए गए अपने पूर्वजों के काम को आगे बढ़ा रहे हैं। देसी इस प्रकार की जानकारी या अन्य जानकारी के लिए इंडिया वेब नंबर वन को सब्सक्राइब करें, सदस्य बने जिससे आपको हमारी सारी सूचना मिल सके। अब हम आपसे लेते हैं विदा, नमस्कार। इस।